दोस्तों आज हम जानेंगे genetics के टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस जो कि हर एग्जाम्स में आते हैं और यहाँ तक कि ये कंपटीशन वाले एग्जाम्स भी आते हैं। इसलिए दोस्तों ये क्वेश्चन जो है बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। चलिए हम जानते हैं कि पहला क्वेश्चन क्या है। दोस्तों पहला क्वेश्चन है, मेंडल के नियमों की खोज पुनः कब हुई थी? दोस्तों जो मेंडल के नियम है उनकी पुनः खोज कब हुई थी? दोस्तों उन्नीस सौ में, उन्नीस सौ में मेंडल के नियम की पुनः खोज हुई थी। अब हम जानेंगे दूसरे क्वेश्चंस के विषय में। एक संकर क्रॉस की द्वितीय पीढ़ी यानी कि एफ टू जनरेशन में शुद्ध तथा संकर गुणों वाले पौधों का अनुपात क्या होता है? इसका आंसर जो है दोस्तों पचहत्तर रेशियो यानी कि पचहत्तर अनुपात पच्चीस। अब हम जानेंगे तीसरे क्वेश्चन के विषय में। दोस्तों जो, जो तीसरा क्वेश्चन है वह है टी एच मॉर्गन ने अपना आनुवांशिक प्रयोग किस पर किया था? दोस्तों जो इसका आंसर है वह है फल मक्खी। फल मक्खी पर उन्होंने अपना आनुवांशिक प्रयोग किया था। अब हम जानेंगे इसके चौथे क्वेश्चन के विषय में। चौथा क्वेश्चन जो है पृथक्करण का नियम प्रस्तुत किया था। दोस्तों जो है पृथक्करण का नियम किसने प्रस्तुत किया था? वह है ग्रेगर जॉन मेंडल ने। दोस्तों जो ग्रेगर जॉन मेंडल हैं इन्होंने ही पृथक्करण का नियम प्रस्तुत किया था। हम जानते हैं इसके पांचवें क्वेश्चन के विषय में। उद्यान मटर में अप्रभावी लक्षण है। दोस्तों जो इसका आंसर है वह झुर्रीदार बीज। झुर्रीदार बीज जो है यह उद्यान मटर में अप्रभावी लक्षण है। जो छठवां क्वेश्चन है, मेंडल का प्रयोग प्रायोगिक पौधा था यानी कि मेंडल ने किस पर अपना प्रयोग किया था? वह दोस्तों गार्डन पी। गार्डन पी पे ही मेंडल ने अपना प्रयोग किया था। सतवां है एक संकर संकरण यानी कि एक संकर क्रॉस का समलक्षणी अनुपात है यानी कि समलक्षणी अनुपात क्या होता है एक संकर क्रॉस का? इसका जो आंसर है दोस्तों यह है three is to one. Three is to one जो है इसका समलक्षणी अनुपात है। अब हम इसके आठवें क्वेश्चन के विषय में जानेंगे। जीन शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था? दोस्तों जो जीन शब्द है उसका प्रयोग किसने किया था? दोस्तों जो जोहेनसन ने जीन शब्द का प्रयोग किया था। नवा क्वेश्चन है, आनुवंशिक का गुणसूत्र सिद्धांत प्रस्तुत किया था। दोस्तों जो है आनुवंशिक का गुणसूत्र सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया था? यह है वा, वाल्टर ए सटन ने आनुवंशिक का गुणसूत्र सिद्धांत प्रस्तुत किया था। अब इसके हम दसवें क्वेश्चन के विषय में जानते हैं। किस आनुवंशिक लक्षण के जीन यक्स गुणसूत्र पर होते हैं यानी कि किस आनुवंशिक लक्षण का जीन यक्स गुणसूत्र पर होते हैं? इसका जो आंसर है दोस्तों वह है हीमोफीलिया। हीमोफीलिया का जो जीन होता है वह एक्स को, एक्स क्रोमोसोम यानी कि एक्स गुणसूत्र पर होता है। जो ग्यारहवां क्वेश्चन है वह है गुणसूत्र किस पदार्थ से बने होते हैं, यानी कि गुणसूत्र का फॉर्मेशन किस पदार्थ से होता है, वह है डीएनए और आरएनए। डीएनए और सॉरी डीएनए और प्रोटीन, डीएनए और प्रोटीन मिलकर गुणसूत्र बनाते हैं। यानी कि जो गुणसूत्र होता है वह डीएनए और प्रोटीन से मिलकर बना होता है। डीएनए और प्रोटीन मिलकर गुणसूत्र बनाते हैं। अब इसके हम बारहवें क्वेश्चन के विषय में जानेंगे। जातियों की उत्पत्ति नामक पुस्तक के लेखक कौन है? यानी कि जो जातियों की उत्पत्ति हुई है, इस उत्पत्ति हुई है, इस इस पुस्तक को किसने लिखा है? दोस्तों डार्विन ने ही जातियों की उत्पत्ति नामक पुस्तक के पुस्तक को लिखी है। यानी कि जातियों की उत्पत्ति पुस्तक के लेखक डार्विन जी हैं। हम जानते हैं इसके बारहवें क्वेश्चन के विषय में। बारहवां क्वेश्चन है, प्रथम जीव उत्पन्न हुए, यानी कि सबसे पहले जीव कहाँ पर उत्पन्न हुए? जल में। दोस्तों जो है जल में ही प्रथम जीव उत्पन्न हुए थे। जो इसका चौदहवां क्वेश्चन है वह है जीवन की उत्पत्ति हुई, यानी कि जीवन की उत्पत्ति सबसे पहले कहाँ पर हुई? सागर में। दोस्तों सागर यानी कि जल में ही जीवन की उत्पत्ति सबसे पहले हुई थी। इसका जो पंद्रहवां क्वेश्चन हुआ है, लैमार्क का मूल सिद्धांत है। लैमार्क का मूल सिद्धांत क्या है? उपार्जित लक्षणों की वंशागति, यही जो है लैमार्क का मूल सिद्धांत है। जो सोलहवां क्वेश्चन हुआ है, रक्त में ऑक्सीजन की कमी से लाल रक्त कणिकाओं में उत्पन्न रोग है, यानी कि इससे कौन सा रोग उत्पन्न होता है? पहला है दात्र कोशिका अरक्तता, दूसरा है हीमोफीलिया, तीसरा है वर्णांधता और चौथा इनमें से कोई नहीं। दोस्तों दात्र कोशिका अरक्तता या रक्त में ऑक्सीजन की कमी से लाल रक्त कणिकाओं में होने वाला रोग है। और सत्रहवां क्वेश्चन है, विपरीत लक्षणों के जोड़ों को कहते हैं, यानी कि विपरीत लक्षणों के जोड़ों को क्या कहते हैं? युग्म विकल्पी या एलीलोमार्फ कहते हैं। विपरीत जोड़े के विपरीत लक्षणों के जोड़े को हम युग्म विकल्पी या एलीलोमार्फ कहते हैं। अठारहवां जो क्वेश्चन है वह है, शुद्ध तथा शुद्ध लाल तथा शुद्ध सफेद पुष्पों में पर परागण से प्रथम पीढ़ी में कैसे पुष्प उत्पन्न उत्पन्न होते हैं? यानी कि शुद्ध लाल और शुद्ध सफेद पुष्पों का पुष्पों में पर परागण से उत्पन्न पीढ़ी में कैसे पुष्प उत्पन्न होती हैं? वह है लाल, लाल पुष्प उत्पन्न होते हैं। जो उन्नीसवां क्वेश्चन है वह है, बीजों का गोल आकार एवं पीला वर्ण होता है, वर्ण यानी कि रंग होता है, कैसा होता है? वो होता है पूर्व पूर्ण प्रभावी। जो इसका रंग होता है वह होता है पूर्ण प्रभावी, यानी कि जो इसका वर्ण है वह होता है पूर्ण प्रभावी। जो बीसवां क्वेश्चन है वह है आनुवांशिक एकक जो गुणसूत्रों पर पाए जाते हैं वह कहाँ पर पाए जाते हैं? आनुवांशिकी एकक डीएनए, आरएनए या फिर जीन पर। इसमें से जो राइट आंसर हुआ है जीन पर। इसमें आनुवांशिक एकक जो एकक जो है ये जीन पर पाए जाते हैं। आनुवांशिक एकक जीन गुणसूत्र पर पाए जाते हैं। ये था दोस्तों टॉप ट्वेंटी क्वेश्चंस जो हर एग्जाम, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम, हर Board Exam, चाहे वो इलेवन का हो या फिर ट्वेल्व का हो या फिर टेन का हो, सब में ही इतना क्वेश्चन आते हैं आनुवंशिकी से। मैं आशा करता हूँ आपको वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद। और पढ़ते रहिए।